दोस्तों, आज हम एक ऐसी ही लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट केस के बारे में बात करेंगे जहां पर पत्नी ने कोर्ट में साबित कर दिया, लेकिन इन सब के बावजूद कोर्ट ने पति का पक्ष लिया और पत्नी के मेंटेनेंस को डिसमिस कर दिया। दोस्तों, मेंटेनेंस के कानून को पत्नी के लिए इतना सरल बना दिया गया है कि पत्नी को उसमें कुछ भी प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। पत्नी को केवल इतना कहना है कि वो पति की लीगली वेडिड वाइफ है, उसके पास कोई भी सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, कोई कमाई का साधन नहीं है, पति उसे मेंटेन नहीं करता या मेंटेन करने से मना करता है, पति उसके साथ मार पिटाई करता है, अत्याचार करता है। केवल इतना कहने से ही पत्नी मेंटेनेंस लेने के लिए एंटाइटल्ड हो जाती है। और इसी बात का फायदा उठाकर पत्नी अपनी इनकम को तो ज़ीरो या कम से कम दिखाती है और पति की इनकम को बढ़ा चढ़ा करके पाँच गुना दस गुना तक दिखा देती है। ऐसे में पत्नी को गलत साबित करने के लिए सारा का सारा ओनस, सारी की सारी जिम्मेदारी पति के ऊपर आ जाती है। पति को ही प्रूव करना पड़ता है कि पत्नी लीगली वेडिड वाइफ है या नहीं है। पत्नी के पास अपना आय का साधन है, अपना सोर्स ऑफ इनकम है, पति ने कभी भी पत्नी पर अत्याचार नहीं किया, पति उसे रेगुलरली मेंटेनेंस देता था। ये सब बातें पति को ही प्रूव करनी पड़ती हैं और ये भी पति को साबित करना पड़ता है कि पत्नी ने पति की इनकम के बारे में कोर्ट को गलत इन्फॉर्मेशन दी है, पति की इनकम को बढ़ा चढ़ा करके बताया है, जबकि पति की इतनी ज़्यादा इनकम है ही नहीं। दोस्तों, ये तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट रजनीश वर्सेस नेहा का धन्यवाद है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अब पति और पत्नी दोनों के लिए इनकम एफिडेविट को मैंडेटरी कर दिया है, जिस कारण दोनों पति पत्नी को अपनी एक्चुअल इनकम, अपना एक्चुअल फाइनेंशियल स्टेटस के डॉक्यूमेंट्स कोर्ट में सबमिट करने पड़ते हैं, इंफॉर्मेशन सबमिट करनी पड़ती है। दोस्तों, धीरे धीरे से ही लेकिन कोर्ट की अप्रोच में भी बदलाव आ रहा है। कोर्ट अब मेंटेनेंस केसेस में भी पत्नी के मेंटेनेंस को खारिज करने में बिल्कुल भी संकोच नहीं करती है, जहां पर कोर्ट को यह पता लग जाता है कि पत्नी के द्वारा कानून का दुरुपयोग किया जा रहा है। दोस्तों, आज हम एक ऐसी ही लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट केस के बारे में बात करेंगे जहां पर पत्नी ने कोर्ट में साबित कर दिया कि वो लीगली वेडिड वाइफ है। पत्नी ने यह भी बता दिया कि उसके पास कोई भी सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, पति के पास अच्छी खासी नौकरी है, अच्छी खासी इनकम है, साथ ही पति के प्रॉपर्टीज हैं, एसेट्स हैं, लेकिन इन सब के बावजूद कोर्ट ने पति का पक्ष लिया और पत्नी के मेंटेनेंस को डिसमिस कर दिया।
दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपने वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए। इन केस आपकी कोई भी लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप अर्जेंटली मुझसे बात करना चाहते हैं, अपने मैटर को डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप Callme4 एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं या ईमेल से मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। दोस्तों, इस केस में पत्नी के द्वारा पति से भरण पोषण यानी कि मेंटेनेंस लेने के लिए सेक्शन 125 CrPC के तहत केस फाइल किया गया। पत्नी का कहना था कि वो पति की लीगली वेडिड वाइफ है। उनकी मैरिज सन 2010 में हिंदू रीति रिवाज के अनुसार हुई थी। दोस्तों, पत्नी का आरोप था कि शादी के एक साल के बाद पति बिना कारण से उसके साथ मार पिटाई करता था, उसे लातों घूसों से मारता था, जिस कारण से पत्नी ने पति के खिलाफ पुलिस में एफआईआर भी दर्ज कराई। लेकिन एफआईआर दर्ज कराने के बाद भी पति पत्नी को धमकी देता था। ऐसे में उसे मजबूरी में अपने माता-पिता के पास जाकर के अपने मायके में रहना पड़ा। पत्नी ने कोर्ट को बताया कि उसका कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, कोई आय का साधन नहीं है, जबकि पति के पास अच्छी नौकरी थी जिससे उसे पैंतीस हजार रुपये हर महीने मिलते थे। साथ ही पति के पास जमीन थी, बगीचे थे, जिससे पति पाँच लाख रुपए हर साल कमाता था। दोस्तों, ट्रायल कोर्ट के द्वारा पत्नी के हक में फैसला सुनाया गया और पति को डायरेक्शन दी गई कि वो हर महीने पत्नी को दो हजार रुपये बतौर मेंटेनेंस पे करे। दोस्तों, ये ऑर्डर पति पत्नी दोनों को ही गवारा नहीं था। पत्नी के हिसाब से दो हजार रुपये का मेंटेनेंस बहुत ही कम था, उसे चाहिए था कि कम से कम उसे दस हजार का मेंटेनेंस मिले, जबकि दूसरी तरफ पति के हिसाब से पत्नी को दो हजार रुपये भी नहीं मिलने चाहिए थे, क्योंकि पत्नी मेंटेनेंस के लिए एंटाइटल्ड ही नहीं थी। इसलिए दोनों पति पत्नी के द्वारा ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। दोस्तों, पति ने हाई कोर्ट को बताया कि मौजूदा पत्नी उसकी लीगली वेडिड वाइफ है ही नहीं। पत्नी ने जो 2010 में मैरिज की बात बताई है, ऐसी मैरिज उन दोनों के बीच में कभी नहीं हुई। पति का कहना था कि ये महिला बहुत ही चालाक औरत है, पुरुषों को अपने जाल में फंसा लेती है और फिर उन्हें पैसों के लिए ब्लैकमेल करती है। पति ने बताया कि उसकी एलेज्ड पत्नी का ऑलरेडी यानी कि पहले भी किसी और व्यक्ति के साथ मैरिज हो चुकी है और उस व्यक्ति से पत्नी ने अभी तक तलाक नहीं लिया है। और इसके बाद यानी कि सन 2011 में पत्नी ने वेद प्रकाश नाम के एक दूसरे व्यक्ति के साथ भी शादी करी और कुछ दिनों के बाद उससे भी तलाक ले लिया। पति का कहना था कि जब उसकी असली पत्नी का देहांत हुआ, उसके बाद मौजूदा महिला जिसने कि 125 CrPC का केस फाइल किया है, वो उसके कांटेक्ट में आई और धीरे-धीरे दोनों में रिलेशन बन गए।
इसके बाद ये महिला उसे धमकाने लगी कि उसका नाम पत्नी के तौर पर पंचायत के रिकॉर्ड में दर्ज करवाया जाए, नहीं तो वो इसे झूठे रेप केस में फंसा देगी। केवल यही कारण था कि पति को उसका नाम पंचायत रिकॉर्ड में अपनी पत्नी के कॉलम में डलवाना पड़ा। अपनी इनकम के बारे में पति ने बताया कि वो एक छोटा मोटा एम्प्लॉय है, उसकी तनख्वाह भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है और इन सभी तथ्यों को ध्यान में रखते हुए पत्नी के मेंटेनेंस को ख़त्म किया जाए, क्योंकि मौजूदा पत्नी एक्चुअली में उसकी लीगली वेडिड वाइफ है ही नहीं। दोस्तों, हाईकोर्ट ने केस के सभी फैक्ट्स और एविडेंसेस को बड़े ध्यान से पढ़ा। दोस्तों, एविडेंस के दौरान पति ने अपनी गवाही के साथ साथ वेद प्रकाश की गवाही भी करवाई। वेद प्रकाश ने अपनी गवाही में ये एडमिट किया कि उसने मौजूदा महिला के साथ सन 2011 में शादी करी। दोनों कुछ दिनों तक पति पत्नी की तरह रहे और उसके बाद उन दोनों का तलाक हो गया। दोस्तों, एविडेंस से हाईकोर्ट ने एक इंपॉर्टेंट बात और नोटिस करी कि 2010 से पहले भी पत्नी ने शालिग्राम नाम के व्यक्ति के साथ शादी करी थी, जिसका कि उससे बाकायदा कोर्ट में डाइवोर्स हो चुका था। इससे एक चीज तो बिल्कुल क्लियर हो गई थी कि जब मौजूदा पत्नी ने पति के साथ शादी करी 2010 में, उस समय तक उसकी पहली शादी ऑलरेडी खत्म हो चुकी थी, डाइवोर्स हो चुका था। ऐसे में पति का ये कहना कि महिला उसकी लीगली वेडिड वाइफ नहीं है, ये दावा पति का खोखला पड़ जाता है, खत्म हो जाता है। यानी कि कोर्ट के सामने ये प्रूव हो चुका था कि पत्नी लीगली वेडिड वाइफ है, ये भी प्रूव हो चुका था कि पत्नी का कोई आय का साधन नहीं है और पति की इनकम भी कोर्ट के सामने आ चुकी थी। अब एक तरह से बिल्कुल निश्चित था कि पति के ऊपर मेंटेनेंस लगना ही था, यानी कि नीचे वाली कोर्ट के ऑर्डर को अपहेल्ड किया जाना था। दोस्तों, इस पॉइंट पर जाकर पति ने हाईकोर्ट के सामने एक दलील और रखी कि अगर पत्नी लीगली वेडिड वाइफ है तो पत्नी ने सन 2011 में वेद प्रकाश से भी शादी करी, दोनों पति पत्नी की तरह रहे और फिर उनका डाइवोर्स हो गया, जो कि वेद प्रकाश ने अपनी गवाही में भी एडमिट किया और पत्नी ने भी एक दूसरे केस में इस बात को एडमिट किया हुआ है। ऐसे में पत्नी ने ये खुद एडमिट कर लिया है कि पत्नी ने अडल्ट्री करी है, पत्नी ने पराये मर्द के साथ संबंध बनाए हैं, जिस वजह से पत्नी मेंटेनेंस के लिए एंटाइटल्ड ही नहीं है। दोस्तों, पति के इस नए पॉइंट से, नई आर्ग्यूमेंट से हाईकोर्ट भी सहमत था, क्योंकि पत्नी ने 2011 में वेद प्रकाश से शादी करी, दोनों पति पत्नी की तरह रहे। ऐसे में ये बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि पत्नी ने शादी के बाहर जाकर के गैर मर्द के साथ संबंध बनाए हैं और पत्नी ने अडल्ट्री करी है। और इन सबको देखते हुए हाई कोर्ट ने पति के पक्ष में फैसला सुनाया।
दोस्तों, हाई कोर्ट ने पति की पिटीशन को अलाउ किया और पत्नी के द्वारा जो पिटीशन डाली गई थी उसे खारिज किया, खत्म किया, ये कहते हुए कि पत्नी ने अडल्ट्री करी है, पत्नी ने पराये मर्द के साथ संबंध बनाए हैं, जिस वजह से पत्नी मेंटेनेंस के लिए इंटाइटल्ड ही नहीं है। दोस्तों, इस केस, इस जजमेंट पर आपके क्या विचार हैं जरूर शेयर कीजिएगा। यदि आपकी कोई लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार यूज भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बार मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।